नमस्कार स्वागते आपका नीजरूम पोस्ट पर और मैं हूँ आपके साथ रितिका गर्मियों का मौसम शुरू होते ही बाजार आम की मंद और मीठी खुश्बू से सुगंधित हो उड़ता है आम होता ही इतना स्वादिस्ट है कि बच्चों से लेकर बड़ो सभी को ये पसंद आता है ज़्यादतर लोग आम को काट कर खाना पसंद करते हैं कुछ लोग ऐसे भी हैं जो आम का जूस पीना पसंद करते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि आम खाने में जुतना स्वादिष्ट होता है इसकी गुठली भी उतने ही गुड़ों से भरपूर होती है जी हाँ आम में तो विटामिन, केलशियम, एंटी ऑक्सिडेंट, आइरन, फाइबर, पोटेशियम, मेंगनीशियम और फासपोरस तो होता ही है लेकिन इसकी गुठली भी सेहत के लिए काफी फाइदे मन्द होती है एक्सपर्ट की माने तो इसकी गुठली में कई रोगों को दूर करने की शमता होती है इसमें कोलिस्ट्रॉल, डाइरिया और दिल से जुड़ी बिमारियों से लड़नी की शमता होती है अगर आप दस्ट की समस्या से परिशान हैं तो आप आम की गुटली का चूरंड बना कर खाएं इसका इस्तिमाल आपके लिए फाइदे मन्द होगा इसके लिए आपको क्या करना है आप वो भी जान लेते हैं सबसे पहले आम की गुटली को अच्छी तरह से सुखा ले अब इसकी गुटली का चूरंड बना ले अब जब भी आपको दस्ट की समस्या हो तो एक ग्लास पानी में थोड़ा सा शहद और एक ग्राम इस गुटली का चूरंड मिला कर सेवन करें आपको इससे फायदा होगा आम की गुटली कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करने में भी फायदे मंद होती है आम की गुटली का पाउडर इस्तिमाल करने से ब्लड प्रेशर कंट्रोल में बना रहता है अगर आपका भी cholesterol level बड़ा रहता है तो आप इसे कम करने के लिए रोजाना एक ग्राम आम की गुटली का चूरंट खा सकते हैं जिन लोगों को acidity के समस्य रहती हैं और वो लोग तरह तरह की दवाईयों का इस्तिमाल करके ठक गए हैं तो आपको एक बार आम की गुटली का इस्तिमाल जरूर करना चाहिए आम की गुटली में मौजूद anti-oxidant शरीर में विशाग परदार्तों को बाहर निकालता है इससे आपका पाचक काफी मजबूत होता है दिल से जुड़ी बिमारियों को दूर करने में भी आम की गुटली बहुत ही फायदेवंद होती है आम की गुटली का चूरन इस्तिमाल करने से blood pressure control में रहता है लेकिन यहां खयार रखें कि आपको आम की गुटली का सेवन बहुत ही कम मात्रा यानि एक ग्राम में ही करना है आम की गुटली का इस्तिमाल दातों को भी मजबूत बनाता है आम की गुटली के powder से सुभह और शाम को मंज़न करने पर दात मजबूत होते हैं अगर आपके दात भी कमजोर है या दातों से खून निकलने की समस्या रहती है तो आप आम की गुटली के चून का स्तिमाल करें यह आपको फायदा दिलाता है साथ ही मूँ से आने वाली दुरगंद भी से दूर हो जाती है तो दोस्तों आपको हमारे द्वारत दी गई जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट में लिखना ना भूले साथ एगर आपनी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले